हमारे जीवन में बहुत से बदलाव होते रहते हैं, जिनकी वजह से कभी खुशियां मिलती हैं तो कभी दुख, और इसी को जीवन कहते हैं। इन सभी घटनाओं का संबंध हमारे ग्रहों की चाल से होता है और ग्रहों की चाल पर हमारी राशियों में परिवर्तन होता है तो उससे संबंधित जातकों के जीवन में भी इसका प्रभाव पड़ता है। भगवान शिव के न जाने कितने ही रूप और नाम हैं और हर नाम अपनी महिमा है। इनके हर नाम में छिपा है एक विशेष शक्ति। देवों के देव महादेव ये त्रिदेवों में से एक देव हैं और कहा जाता है कि ये भी दुनिया को चलाने में सबसे अहम भूमिका निभाते हैं। इनको विनाश का देवता कहा जाता है, क्योंकि जब अधिक पाप बढ़ जाता है तो उसका अंत ये करते हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं उन राशियों के बारे में जिन पर महादेव आज से खुश हुए हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि कौन सी हैं वो राशियां। पहला, mithun rashi. इस राशि वाले लोगों की नौकरी संबंधित समस्या का समाधान होगा। आपके किसी भी काम में रुकावट नहीं आएगी। महादेव जी की बहुत ही कृपा होने वाली है। कई दिनों से रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। किसी सामाजिक काम में शामिल हो सकते हैं। पारिवारिक के साथ साथ मौज मस्ती में समय व्यतीत होगा। दूसरा, kark rashi. kark rashi वाले जातकों के कार्य स्थान पर धन लाभ का योग बन रहा है। प्रशासनिक अधिकारी सम्मान प्राप्त कर सकते हैं। महादेव की कृपा से हो सकता है आपको आपके प्यार की तरफ कोई सरप्राइज मिल जाए और आपको वो बाहर घूमने के लिए ले जाए। तीसरा, meen rashi. meen rashi के लोगों के लिए महादेव की कृपा से इन लोगों को धन लाभ के योग बन रहे हैं। आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। आप शेयर मार्केट में निवेश भी कर सकते हैं, जिसमें आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। देवों के देव महादेव की कृपा से meen rashi के लोगों को धन लाभ के योग बन रहे हैं। अगर आप कहीं पर नौकरी करते हैं तो आपकी तरक्की के पूरे योग बन रहे हैं। next9 spiritual से विनीत राय की report.
Start your career with us.